फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sab Kuch Singh चैनल पे। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके सामने लेकर आया हूं पुनरुत्थान और प्रकोष्ठ के कैदी का कॉम्बो और उसके साथ साथ राज कॉमिक्स बाय मनोज गुप्ता की प्रकोष्ठ के कैदी और राज कॉमिक्स बाय संजय गुप्ता के प्रकोष्ठ के कैदी का पेपर बैक। तो एक एक करके इसमें सभी चीजों के बारे में बात करेंगे और साथ में जानेंगे प्रकोष्ठ के कैदी की कहानी को लेकर छोटा सा स्पॉइलर फ्री रिव्यू। तो दोस्तों क्वालिटी से लेके साथ में मिले सारे Novelty आइटम्स और कहानी को लेके जानने के लिए बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। और शुरू करने के पहले फटाफट से लाइक कर दीजिए वीडियो को, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए दोस्तों अपने फेवरेट चैनल Sab Kuch Singh को सब्सक्राइब। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं इस कॉम्बो से। तो दोस्तों इस कॉम्बो में हमारे पास आई हैं ये दो कॉमिक्स, जिसमें एक है हमारे पास पुनरुत्थान का ये स्पेशल कलेक्टर एडिशन और उसके साथ साथ प्रकोष्ठ के कैदी का ये स्पेशल कलेक्टर एडिशन। तो ये है दोस्तों पुनरुत्थान, जिसमें आप फ्रंट पे देख सकते हैं कि कवर पेज वही सेम है जो पेपर बैक पे था और उसी स्टाइल में है जिसमें आपको स्पॉट यूवी हमने वहां पर देखी थी। तो इसमें आप देख सकते हैं स्पॉट यूवी सारे कैरेक्टर्स के चारों तरफ आउटलाइन के साथ है और जितने भी लोगोज हैं वो सभी स्पॉट यूवी में है और बैक साइड में भी सिमिलरली वही है जैसा पेपर बैक में था। अंदर अगर ओपन करते हैं तो दोस्तों इसमें सीधे कहानी शुरू होती है और बैक साइड में बिना किसी बोनस कंटेंट के ये एंड होती है, क्योंकि ये सिर्फ एक कलेक्टर एडिशन है उस कॉमिक्स का जो आपके पास पेपर बैक में है। जैसा हमने आदि पर्व और नाग पर्व में देखा तो उसमें भी कोई स्पेशल पेज हमको देखने नहीं मिला था। क्वालिटी वाइज दोस्तों मैं इसकी बात करूं तो कवर क्वालिटी ठीक है। मेरे पास ये पहुंचते पहुंचते थोड़ा डैमेज हो गया क्योंकि ये पहले ग्वालियर से रोहतक गया, फिर रोहतक से दोबारा पैक हो गया मेरे पास आया, तो इतनी शिपिंग में थोड़ा सा एक डेंट यहां पड़ा है। उसके अलावा अगर क्वालिटी को लेकर बात करें तो क्वालिटी पेपर्स की बिल्कुल सेम है जैसी हमको देखने मिली है पेपर बैक में। अंदर एक ये बुकमार्क हमको मिला है जिसमें कवर पेज का ये छोटा सा एक हिस्सा है और बैक साइड में वही कवर पेज का एक दूसरी साइड का हिस्सा है। नागराज आपको दोनों तरफ देखने को मिलेगा और बाइंडिंग क्वालिटी भी इसकी दोस्तों ठीक है। मैं इससे एक बार पढ़ चुका हूं, उसके बाद भी ये ठीक ठाक काम कर रही है। तो ये है हमारे पास स्पेशल कलेक्टर एडिशन जिसकी कीमत रखी गई है सात सौ रुपए। इसके बाद दोस्तों मैं बात कर लेता हूं प्रकोष्ठ के कैदी के इस कलेक्टर एडिशन को। ये वो कॉमिक्स है दोस्तों जो बहुत लंबे इंतजार के बाद आई है और जिसकी उम्मीद भी नहीं थी कि अभी आएगी भी या नहीं। तो ये कलेक्टर एडिशन दोस्तों हमको मिला है छह सौ रुपए में और इस कलेक्टर एडिशन की खास बात यह है कि इस पे ये एक जैकेट कवर हमको देखने को मिला है। अंदर दोस्तों वही कवर है जो पेपर बैग पे देखने मिला था, लेकिन पेपर बैग में कुछ ज्यादा खूबसूरती से दिया गया है और कलेक्टर एडिशन में ये फ्लैट कलर यानी कि मैट में है पूरा का पूरा।
बैक साइड में आप देख सकते हैं ध्रुव है और महामानव है और इस साइड में हमें चंडकाल नागराज देखने मिल रहा है, ये उसकी इच्छाधारी शक्ति का रूप देखने को मिल रहा है। और इसके ऊपर वाले इस आवरण की बात करें तो ये इसका कंप्लीट आर्ट है। इस जैकेट को भी दोस्तों काफी सुंदरता के साथ बनाया गया है। क्यों? क्योंकि इसमें यूज किया गया है स्पॉट यूवी का। जितने भी मेन कैरेक्टर्स हैं वो आपको इसमें देखने मिलेंगे स्पॉट यूवी में। नागराज को इसमें मेन लिया गया है, धनंजय को मेन लिया गया है, ध्रुव और फेसलेस इस कॉमिक्स में सपोर्टिव रोल में है। और ये पीछे दोस्तों राक्षस है और ये विलेंस हैं थोड़े से। तो इन सभी चीजों को लेके ये बन जाता है हमारा कलेक्टर एडिशन। अंदर से इसकी बात करें तो इसमें हमको मिला है एक बुकमार्क, जिसमें एक साइड में नागराज है, दूसरी साइड में सुपर कमांडो ध्रुव है। पेपर क्वालिटी, प्रिंटिंग क्वालिटी, वो सारी चीजें इसमें ठीक है, उसको लेकर बार बार बात करने की जरूरत ही नहीं है। बाइंडिंग भी इसकी ठीक है, क्योंकि इतनी पतली कॉमिक्स की बाइंडिंग कभी खराब हो ही नहीं सकती। हाँ, मैं पुरानी कॉमिक्स की बात नहीं करूंगा, उसमें निकल जाते थे। मैं अभी बात कर रहा हूं कलेक्टर एडिशन को लेकर। तो ये जैकेट दोस्तों इस पे आ जाती है और उसके साथ ये हमारा कलेक्टर एडिशन सुंदर से रूप में आपके पास आ जाता है। तो ये है दोस्तों वो कॉम्बो, और इस कॉम्बो के साथ मिली है हमको ये कुछ नोवेल्टी आइटम्स। तो एक बार फटाफट से इसको भी देख लेते हैं। एक ये दोस्तों क्यूट सी स्टैंडी है धनंजय की, और वही थिक साइज में है, आप देख सकते हैं दोनों साइड से ये धनंजय का लोगो। और दोस्तों ये मिला है अडिक का एक स्केच कार्ड, उसके साथ साथ नागराज का ये स्केच कार्ड है इसमें दोस्तों। और हमें देखने मिला है नागराज का एक ये मैग्नेट स्टिकर, और इसमें आप देख सकते हैं नागराज गलाला गीचा को लेके आता है। ये वाला जो एक्शन सीन है ये कॉमिक्स में दोस्तों आपको फुल पेज देखने को मिलेगा, बहुत अच्छा सा ये सीन भी है। तो ये एमडीएफ मैग्नेट स्टिकर आपको मिलेगा। एक और एंथनी की दोस्तों ये स्टैंडी है, ये भी उसी थिक साइज में है। और वो चीज जो सबसे ज्यादा मुझे पसंद है वो है दोस्तों एमडीएफ बोर्ड का ये वाला मैग्नेट स्टिकर, जिसमें आपको देखने के लिए मिलेगा पुनरुत्थान के कवर पेज का कंप्लीट मैग्नेट। ये जो पुनरुत्थान के कवर पे आर्ट ड्रॉ की गई है ये आपको इस इतने बड़े साइज के मैग्नेट स्टिकर में मिलेगी। आप देखें अगर तो ये पूरा का पूरा कॉमिक्स के साइज में ही है दोस्तों। और मेरे ख्याल से ये अभी तक का सबसे बड़ा मैग्नेट स्टिकर, और वाकई में जब इसको हम सामने से देखते हैं इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, और उसके साथ साथ इतने बिग साइज में होने की वजह से, इतने सारे कैरेक्टर होने की वजह से ये वाला मैग्नेट स्टिकर मेरे one of the most favourite magnet stickers में से आ जाता है। तो ये है दोस्तों सारी Novelties इस कॉम्बो के साथ में। अब मैं फटाफट से इस कॉम्बो को हटा देता हूं और आ जाते हैं पेपर बैक Comparison पे और एक स्टोरी के रिव्यू पे। तो दोस्तों अब डिटेल में बात कर लेते हैं प्रकोष्ठ के कैदी को लेके। दोस्तों लेफ्ट साइड में आप ये जो देख रहे हैं ये है राज कॉमिक्स बाय मनोज गुप्ता की तरफ से प्रिंट की गई प्रकोष्ठ के कैदी, और यह है राज कॉमिक्स बाय संजय गुप्ता की तरफ से। इसकी कीमत दोस्तों इससे काफी ज्यादा कम है, ये आपको मिलेगी दो सौ अस्सी रुपए में। और इधर हम बात करें राज कॉमिक्स बाय संजय गुप्ता की तरफ से तो ये आपको देखने मिलेगी चार सौ रुपए की। तो ये दोनों कॉमिक्स आपके सामने है। कहानी तो ऑब्वियसली सेम है, लेकिन अब क्वालिटी में थोड़ा फर्क है, आर्ट वर्क में थोड़ी सी एक प्रॉब्लम है इस कॉमिक्स में, वो सारी चीजें हम बात करते हैं और जानते हैं इस कहानी को लेके। तो दोस्तों पहले अगर मैं बात करूं कहानी की, तो कहानी की शुरुआत हो जाती है दोस्तों Swarn Nagri की तबाही से। ये कॉमिक्स राज कॉमिक्स के विभाजन के पहले हमारे पास आ गई थी और संभवतः ये शायद लास्ट कॉमिक्स ही थी जो जॉइंट रूप से हमें देखने को मिली थी। तो इस कॉमिक्स में दोस्तों कहानी शुरू हो गई थी जो हमारे पास विश्व क्षेत्र संरक्षणम का वाला पार्ट आया था तीनों कॉमिक्स के बाद। तो दोस्तों ये विस्तार का जो रूप है इसमें स्टोरी आर्क कंप्लीट एक है, लेकिन पहली वाली कहानी तीन पार्ट में खत्म हो गई थी और दूसरी कहानी इन दो पार्ट्स में खत्म हो जाती है, लेकिन विस्तार की कहानी अभी चलती रहेगी। तो इसमें कहानी की शुरुआत में हमने देखा था कि सैंतीस सौ वर्ष पूर्व की बात बताई गई है और यहाँ पे Swarn Nagri पे किस तरीके से राक्षसों ने कब्जा करने की कोशिश की और एक पैनल चला था जिसमें सारे राक्षसों को एक किया जा रहा था। नागराज यहाँ पे समाधिस्थ है जिसमें वो कोशिश कर रहा है नागेश को बचाने की जो दूसरे आयाम में है और अपनी इच्छाधारी शक्ति उसको बचाने की कोशिश करता है। यहाँ पे वॉर के मेंबर्स जुड़ रहे हैं, इधर नासे दमस ध्रुव के साथ उसको कुछ यंत्र देता है और यहाँ पे पूरी कहानी चल रही है। ध्रुव का सामना होता है चंडकाल से और इसके साथ साथ हम देखते हैं कि चंडकाल ने चल दी है एक भयानक सी चाल और साथ साथ आजाद हो गए हैं प्रकोष्ठ के कैदी। और यहाँ पे हमें देखने मिले थे ये दो लोग जिनको हम बहुत अच्छे से पहचानते हैं, विषकन्या और उसके साथ साथ हमारे पास है ये विषंधर। तो ये सारी चीजों के साथ हमने यहाँ पे देखा था कि बहुत सारे षड्यंत्र रचे जा चुके हैं जिसमें विसर्पी नागराज और नागराज की इच्छाधारी शक्ति कब्जे में है। तो प्रकोष्ठ के कैदी आजाद हो चुके हैं। अब क्या चंडकाल अपने इस मकसद में सफल हो पाया या नहीं और कैसे उसको रोका गया, तो वो सारी चीज हमें देखने मिली है प्रकोष्ठ के कैदी में। इस कहानी की शुरुआत में भी दोस्तों हमको दिखाया गया है सैंतीस सौ वर्ष पूर्व का राजनगर जिसमें गजबल दौरी है और उसके साथ साथ हमारे सामने एक और कैरेक्टर देखने को मिलेगा जिसको आप बहुत अच्छे से जानते हैं, जिसका नाम है शुक्राल और जो हर कॉमिक्स के एंड में मारा जाता है, ऐसे ही इसकी शुरुआत में भी वो मारा जाता है। ज्यादा पेजेस नहीं दिखाऊंगा, स्पॉइलर आपको ज्यादा नहीं देने। और उसके बाद प्रकोष्ठ के कैदियों से लड़ने पहुंच जाता है नागराज, क्योंकि उसकी इच्छाधारी शक्ति दो रूप दो तरफ विभाजित हो गई थी नागराज के दो पुत्रों को बचाने के लिए। तो दो पुत्र, दूसरा पुत्र कहां से आया, कैसे आया, वो आप इस सीरीज में ही समझ पाएंगे। और उसी के साथ साथ नागराज को पुकार सुनाई दी विसर्पी की, जिसके तलाश में वो गया, लेकिन उस बीच उसका सामना हो गया चंडकाल से, चंडकाल के उन लोगों से और उसके साथ साथ प्रकोष्ठ से भागे हुए कैदियों से। तो नागराज की शक्तियों का इसमें आपको एक विस्तार देखने को मिलेगा। मैं सही बात कहूं तो इसमें हमारे पास विश्व रक्षक नागराज है, लेकिन इसमें विश्व रक्षक की शक्तियों का और सबसे अच्छा पैनल जो मुझे लगा था वो ये लगा था जिसमें महामानव के साथ इसकी भिड़ंत हुई थी और नागराज ने महामानव की जो मानसिक शक्तियां हैं उनका जवाब मानसिक शक्ति से ही दिया था, नागफनी सर्पों के रूप में अपनी शक्ति को बढ़ाकर। तो इसमें बहुत सारे ऐसे पैनल्स हैं जो आपको रोमांचित करेंगे, जो आपको बहुत ज्यादा एक कॉमिक्स से कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। और सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगी थी कि ध्रुव को भी इसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं दिखाया गया, क्योंकि यहाँ पे बहुत ढेर सारे राक्षस हैं जिनसे भिड़ंत हो रही है, बहुत सारे शक्तिशाली लोग हैं जिनसे भिड़ंत हो रही है, तो ध्रुव ने बैकग्राउंड में ही एक योजना बनाई है जिसको लेके आगे काम किया गया। जो शक्ति वाला पार्ट है वो नागराज का था और नागराज ने काफी अच्छे से उसको निभाया भी और ध्रुव का साथ दिया फेसलेस ने। और इसके बाद अगर अंत की बात करें तो नागराज निकल पड़ा है विसर्पी की उस पुकार की तलाश में, यानी कि हमारी अगली कॉमिक्स की तरफ विस्तार की जो तीसरी कहानी है तीसरे भाग की तरफ। तो पांच कॉमिक्स आ चुकी हैं, छठी कॉमिक्स में अब नागराज जा रहा है विसर्पी को ढूंढने के लिए। तो ये ओवरऑल इस कहानी की अगर मैं बात करूं तो इसको बहुत आराम से आप नौ स्टार दे सकते हैं कहानी को लेकर। चित्र थोड़े जल्दबाजी के लगते हैं और तो सेवन टू एट में इसके चित्रों का पार्ट आता है। अगर मैं आपको अंदर के कुछ पैनल्स दिखाऊं, जैसे यही वाला पैनल आप देख लीजिए, तो आर्ट वर्क अच्छा है, लेकिन सबसे <laughs> सबसे बेकार चीज मुझे इसमें लगी है वो लगा है ये महामानव। इसको तो बड़ा ही अजीब सा बनाया गया। मैं आपको एक पैनल दिखाता हूं, ये वाला। तो इसमें महामानव कुछ अजीब सा ही लगा है, मतलब हमको ऐसा महामानव पतला सुकैंडी सा देखने की आदत नहीं है। तो उसके अलावा बाकी चीजें ठीक है, एक नए तरीके से बनाने की कोशिश की गई है। तो ये इसकी कहानी है, अगर आपने पढ़ ली है तो अपनी जो आपकी राय है वो शेयर कीजिए कमेंट सेक्शन में, और अगर अभी नहीं पढ़ी है तो बताइए ना जल्दी से कि कब पढ़ने वाले हैं। अब दोस्तों कहानी को लेकर इतना बात कर ली, इससे ज्यादा बोला फिर आप बोलोगे कि Sab Kuch Singh ने सारा स्पॉइलर तो यहीं दे दिया, अब कॉमिक्स पढ़ के क्या फायदा। और अब अगर कॉमिक्स पढ़नी है तो कंफ्यूजन ये है कि भैया राज कॉमिक्स बाय संजय गुप्ता की पढ़नी है या राज कॉमिक्स बाय मनोज गुप्ता की पढ़नी है। एक कॉमिक्स मिल रही है चार सौ रुपए में, एक कॉमिक्स मिल रही है दो सौ अस्सी रुपए में। सिर्फ पढ़नी है, कहानी जाननी है तो भाई इसको आप बिना कंपैरिजन वीडियो को देखे फैसला कर सकते हैं कि आपको ये वाली कॉमिक्स लेनी है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि क्वालिटी कंटेंट है या फिर दोनों में से जो बेस्ट लगेगा मैं उसको लूंगा, तो उसके लिए दो मिनट आपके और लूंगा इनके जो कंपेरिजन है उनको दिखाने के लिए। राज कॉमिक्स बाय मनोज गुप्ता में हमें दोस्तों वो कवर देखने को मिलेगा जो प्रकोष्ठ के कैदी के जो इसका कलेक्टर एडिशन आया है उसके हमें जैकेट पे देखने को मिला था। और अगर इसमें हम बात करें क्वालिटी की, एक बार वो भी देख लेते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा आपको कलर्स का फर्क दिखेगा। अगर आप बैकग्राउंड में देखें Swarn Nagri तो Swarn Nagri Swarn Nagri सी लगती है, बट यहाँ पे वो डल कलर्स में आपको देखने को मिलेगी। बैकग्राउंड में आप देखें तो राक्षस को नॉर्मल कलर में लिखा दिया गया है, लेकिन इसमें राक्षस को रीकलर किया गया है। इवन बैकग्राउंड में कलर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे इस कवर में। तो ये कवर अच्छे से रिक्रिएट किया गया है, बट क्योंकि यहाँ पे पेपर बैग में ये कवर नहीं है तो कवर का कंपैरिजन इतना ज्यादा आपके लिए मायने नहीं रखेगा अगर आप सिर्फ पेपर बैग लेने वाले हैं तो। तो इसमें आपके पास दो कवर हैं जो आपको पसंद आए। इसमें एक तरफ नागराज है जो नागफनी सर्पों से घिरा हुआ है, इस रूप में इसने क्या किया था वो भी आप कॉमिक्स के अंदर जानेंगे। और बैक साइड में आपको प्रकोष्ठ के कैदी तो भाई सही में भाग रहे हैं। तो बैक साइड में आपको देखने मिलेगा ध्रुव स्पॉट यूवी में और पीछे है महामानव। तो इस कवर को खूबसूरती के साथ बनाया गया। इसमें तो दोस्तों आपको प्रॉपर नॉर्मल लैमिनेशन ही देखने को मिलेगा फ्रंट और बैक में, लेकिन यहाँ पे मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको स्पॉट यूवी के साथ एक प्रॉपर कवर देखने को मिल जाएगा। भाई पैसा ज्यादा है तो थोड़ी चीज भी ज्यादा है। इसके साथ साथ दोस्तों एक बड़ी बहस चल रही है इस वक्त अंदर के आर्ट वर्क को लेके, और जिसमें आर्ट वर्क कटने की जो समस्या है वो हमने हाल ही में देखी थी।
और नाग पर्व में उसको लेके फैंस बहुत ज्यादा नाराज हुए थे। इसके साथ साथ साइड पैनल्स कट जाने पे राज कॉमिक्स बाय संजय गुप्ता से बहुत ज्यादा नाराज हुए थे पुनरुत्थान को लेके। लेकिन दोस्तों इसमें मैं आपको बता दूं कि इसमें अगर आप अंदर से पैनल्स को देखेंगे तो यहां आपको प्रॉपर व्हाइट एजेस देखने को मिलेंगी और अंदर पूरा कंप्लीट आर्टवर्क देखने को मिलेगा। लेकिन अगर मैं बात करूं राज कॉमिक्स बाय मनोज गुप्ता की, तो इसमें साइड एजेस नहीं है और पता नहीं क्यों सेम साइज के होते हुए भी, साइड एजेस ना होते हुए भी बहुत सारा आर्टवर्क साइड से, ऊपर से, नीचे से बहुत सारा आर्टवर्क कट गया है। तो इसके बाद अब आपको देखना है कि आपको कटा हुआ आर्टवर्क वाला पैनल लेना है जो सस्ते में मिल रहा है, या आपको कंप्लीट आर्टवर्क लेना है। मैं आपको कुछ सैंपल्स इसके दिखाता हूं। यह है दोस्तों पेज नंबर 45, तो पेज नंबर्स इसमें नीचे पड़े हुए हैं, इसमें पेज नंबर आर्ट वर्क के ऊपर ही पड़े हुए हैं। अब आप देखिए इस नीचे वाले पैनल को, तो नागराज इसमें आपको कहां तक दिख रहा है और इसमें आपको कहां तक दिख रहा है। साइड से अगर आप देखने की बात करें तो इस राक्षस के हाथ को आप देखें राज कॉमिक्स बाय मनोज गुप्ता में। अब इसी राक्षस के हाथ को आप देखें राज कॉमिक्स बाय संजय गुप्ता वाले पैनल में। ऊपर से फ्रंट में अगर आप देखें तो नागराज का हेड आप यहां पे देखें कान तक है, और इसके ऊपर देखें पूरा का पूरा कंप्लीट आर्ट वर्क है। इसी तरीके से किसी भी पेज को आप उठा के देख लीजिए, इसमें नागराज का कंप्लीट आर्ट वर्क आपको देखने मिल रहा है। यहां पे नागराज का पूरा हाथ कट चुका है। तो इस तरीके से आप कोई भी पेज ले लें, फॉर एग्जाम्पल मैं फ्रंट पेज ले लेता हूं, पहला पेज लेके चलते हैं। तो पहले पेज में ही आप देख पाएंगे कि आर्ट वर्क में ठीक ठाक फर्क आपको देखने को मिल जाएगा, साइड में भी और ऊपर और नीचे भी, हर तरफ से आर्टवर्क इसमें थोड़ा थोड़ा कटा है, भले ही दो दो तीन तीन मिलीमीटर कटा है, लेकिन एक्सटेंड करने के चक्कर में आर्टवर्क की इसमें थोड़ी सी बलि दे दी गई है। तो दोस्तों ये इसमें एक सबसे बड़ा फर्क है, इसमें आपको कंप्लीट आर्टवर्क मिल रहा है प्रॉपर व्हाइट एजेस के साथ में, जैसा आपने इसमें देखा था। लेकिन इस प्रकोष्ठ के कैदी में आपको कोई साइड आर्टवर्क नहीं मिलेगा और साइड एजेस नहीं मिलेंगे और आर्टवर्क थोड़ा सा कटा हुआ आपको देखने को मिलेगा। तो ये दो कॉमिक्स आई हैं हमारे पास और आया है एक एक कॉम्बो। अब आप देख लीजिए, डिसाइड कर लीजिए क्या आपको लेना है, क्या आपको पसंद है, और जो आपको पसंद है उसके बारे में अपनी राय कमेंट सेक्शन में मेरे साथ भी दोस्तों शेयर कीजिए। तो इस वीडियो में तो दोस्तों इतना ही, इस वीडियो को समाप्त करता हूं यहीं पे और उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और बीच में जो ये गैप आया है इसके लिए आपने मुझे क्षमा भी किया होगा। लेकिन अब दोस्तों वीडियोस आएंगे धड़ाधड़, तो आपको दबा देना है बेल आइकन और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना है सब्सक्राइब, ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस होने ना पाए। तो इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो में यहां से विदा लेता हूं, मिलता हूं बहुत जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।